हेलो फ्रेंड्स, आज हम बना रहे हैं ऐसा नाश्ता कि बैठे बैठे अगर छोटी मोटी भूख लगे ना और कम मेहनत में कम सामान में कुछ बनाना पड़े तो आप इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिए। तो देर ना करते वीडियो स्टार्ट करते हैं। इस नाश्ते को बनाने के लिए आज हम दो मेन इंग्रेडिएंट ले रहे हैं, वो है हमारा यहाँ पर एक कप मुरमुरे और साथ में लिया है हमने यहाँ पर एक कच्चा आलू। तो पहले मुरमुरों को हम ट्रांसफ़र कर लेंगे एक मिक्सिंग बाउल में, यानी कि एक चौड़े मुँह के बर्तन में, जिसमें अच्छे से सारी चीज़ें मिक्स हो सके। अब यहाँ पर एक कच्चा आलू लिया है जिसका छिलका उतार लिया है, धो लिया है अच्छे से और पोंछ कर हम इसको यहाँ पर कद्दूकस कर लेंगे। कद्दूकस इसे आप मोटे वाले कद्दूकस से भी कर सकते हैं और बारीक वाली से भी, दोनों से ही कर सकते हैं। तो सिर्फ एक ही आलू कद्दूकस करना है। तो आलू हमारा यहाँ पर कद्दूकस हो गया है। अब इसमें टेंट के लिए डाल रहे हैं हम यहाँ पर आधा नींबू का रस। नींबू का रस डालने से एक और फ़ायदा है कि जो थोड़ा बहुत हम तेल का इस्तेमाल करेंगे वो भी बहुत कम लगेगा। साथ में डालिए यहाँ पर एक से डेढ़ हरी मिर्च बारीक कट कर कर और साथ में ही डालेंगे जायके को बढ़ाने के लिए एक छोटा सा टुकड़ा अदरक का कद्दूकस करके, एक मीडियम साइज़ का प्याज डालेंगे बारीक कट कर कर और तीन चम्मच यहाँ पर बेसन के लिए आप तीन से चार चम्मच यहाँ पर बेसन की लेकर पहले इसको सूखा ही अच्छे से मिक्स दे दें। उसके बाद अब इसमें डाल लेते हैं कुछ मसाले, जैसे जाएगा स्वाद अनुसार नमक, स्वाद अनुसार ही आप यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर ले सकते हैं और आधी चम्मच जाएगी इसमें हल्दी और एक चम्मच जाएगा इसमें धनिया पाउडर। और अब यहाँ पर इसको अच्छे से मिक्स देने से पहले हम यहाँ पर तीन चम्मच दही ऐड कर रहे हैं। अगर आपके पास दही ना हो तो आप यहाँ पर बिल्कुल थोड़ा सा पानी डाल सकते हैं, पर दही डालने से हमारा जो नाश्ता है उसका जो जायका है वो बहुत अच्छा आएगा। तो थोड़ा सा ही दही डालना है। पानी अगर दही इस्तेमाल कर रहे हैं तो पानी ना डालें, पानी डाल रहे हैं तो फिर दही ना डालें और इसको मिक्स दे दें अच्छे से। उसके बाद ऊपर से थोड़ा सा धनिया पत्ती डाल देंगे। धनिया पत्ती से स्वाद भी बढ़ेगा, दिखने में भी अच्छा लगेगा। बिना पानी डाले हमने इस मिक्सचर को यहाँ पर रेडी कर लिया, अच्छे से मिक्स कर लिया है। अभी जो हमारे मुरमुरे हैं थोड़े अभी सूखे सूखे हैं, तो इनको सौगी करने के लिए पाँच से सात मिनट का रस दे देते हैं, जिसमें ये अच्छे से गीले गीले हो जाएंगे, यानी कि खड़े खड़े नहीं रहेंगे। और हाँ, अगर आपके पास यहाँ पर सीले हुए मुरमुरे हैं, जैसे कि बारिश के मौसम में सील जाते हैं, उनका भी आप यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। तो बस यहाँ पर नींबू से बड़ा पोर्शन लेके इस तरीके से हम चाहे तो इस तरीके की टिक्कियाँ बना लें या फिर बड़े बना लें, आप कुछ भी यहाँ पर बना सकते हैं अपनी पसंद के हिसाब से। तो मैं यहाँ पर टिक्कियाँ ही बनाऊंगी। तो पर उससे पहले मैंने गैस पे चढ़ा दिया एक पैन। पैन में डाला है यहाँ पर एक से डेढ़ चम्मच तेल। बहुत कम तेल में हम इस नाश्ते को बनाकर तैयार करेंगे। और इस तरीके से पोर्शन लेते हुए नींबू से थोड़ा सा बड़ा इसकी हम यहाँ पर बना रहे हैं टिक्कियाँ। जैसे कि मैंने कहा, आप यहाँ पर बड़े भी बना सकते हैं बीच में एक खोल कर कर, या फिर आप इस नाश्ते को डीप फ्राई भी कर सकते हैं। मैं इस नाश्ते को कम तेल के साथ बना रही हूँ तो मैं डीप फ्राई यहाँ पर नहीं कर रही हूँ। जब नीचे से ये अच्छे से कलर चेंज कर ले, यानी कि पलटने लायक हो जाए, तो उसके बाद आप इस नाश्ते को एक एक कर कर पलट दीजिए। अगर मॉर्निंग में उठकर आपको भी ये टेंशन रहती है कि बच्चों के आज टिफ़िन में ऐसा क्या दे कि जो बच्चे टिफ़िन ख़त्म कर कर आएँ तो आप मॉर्निंग में बच्चों को पाँच से सात मिनट के अंदर ही ये नाश्ता बना कर दे सकते हैं, बिना ज़्यादा समय और बिना ज़्यादा मेहनत के। और ये देखिए आलट पलट कर दोनों साइड से हमने इस नाश्ते को रेडी कर लिया है। और जैसे कि आप देख पा रहे हैं, बहुत टेम्पटिंग कलर आया है। जितना देखने में अच्छा लग रहा है, खाने में ये उससे सौ गुना अच्छा है। तो इस रेसिपी को आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बचे हुए मिक्सचर में से भी हम इसी तरीके से इस नाश्ते को बना लेंगे। इंस्टेंट बनता है और आसानी से बन जाता है, बिना ज़्यादा ताम झाम के या फिर कह सकते हैं बिना किसी तैयारी के। तो देखिए यहाँ पर मिक्सचर में से मैंने सारा नाश्ता बना के रेडी कर लिया है और जैसे कि देखने से पता लग रहा है कि कलर बहुत अच्छा आया है और बिल्कुल भी ऑयली नहीं है, हेल्दी है, बिना तेल के और ऊपर से बहुत क्रंची है और अंदर से सॉफ्ट है। तो इस हेल्दी और यूनिक नाश्ते को एक बार ट्राई करना बनता है। ट्राई करके फीडबैक ज़रूर दीजिएगा कि आपकी रेसिपी कैसी बनी और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में शेयर कीजिएगा। और रेसिपी अच्छी लगी हो तो एक छोटा सा लाइक, वीडियो को शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो मिलते हैं नई दिन नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.